जोतिश में ग्रहन का विशेश महत्तम आना गया है पूर्ण चंद्र ग्रहन की स्थिती 31 जनवरी की रात को 7 बज़ कर 37 मिनट 51 सेकंड बज़े पर खत्म हो गई अंचिक चंद्र ग्रहन रात 8 बज कर 41 मिनट 11 से कंद बजे पर खत्म हुआ और उसके बाद पिनम्बरल चंद्र ग्रहन रात 9 बज कर 38 मिनट 27 से कंद बजे पर खत्म हो गया जोतिश में ग्रहन को अशुभोर रहने कारक प्रभाव वाला माना जाता है जोतिश की भाषा में जब भी सूर्य और चंद्रमा राहु और के तुसे पीड़त होते हैं तब तब ग्रहन की घटना घटित होती है सूर्य और चंद्रमा का सीधा एवन प्रत्यक्ष प्रभाव प्रित्वी पर है और उनकी केरणों से पूरी तरह सामाने जन जीवन प्रभावित होता है चंद्र ग्रहन के खत्म होने के बाद तुरंत ये उपाय करके ग्रहन के नकारात्मक प्रभाव से बजा जा सकता है कुम्हान जाकर शिवजी की पूजा करनी चाहिए, executive 8 ग्रहण काल के खत्म होने बाद देवताओं की मूर्तियों को गंगजल छेड़ककर शुद्द करना चाहिए, ग्रहण कहत्म होते ही घर के भीतर और आस-पास के पॉध़ों को गंगजल छेड़ककर शुद्द कर देना चा जिससे सारी नकारात्मा कुर्जा बाहर निकल जाए।